C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है कक्षा 2 की हिंदी की ध्वनि पुस्तक सारंगी।
पृष्ठ सतहत्तर, इकाई चार, मित्रता, पाठ अठारह सुने कहानी, शेर और चूहे की दोस्ती। शेर मतवाली चाल से चला जा रहा था। अचानक उसे एक हल्की सी चीख सुनाई दी। एक चूहे की पूंछ उसके पंजे के नीचे आ गई थी। इस पृष्ठ पर दो चित्र दिखाए गए हैं। ऊपर दिखाए गए चित्र में शेर जंगल में मतवाली चाल चलता हुआ देखा जा सकता है। पृष्ठ पर नीचे बने हुए चित्र में एक चूहा दिखाया गया है, जिसकी पूंछ पर शेर का पंजा पड़ गया था। पृष्ठ अठहत्तर। शेर ने अपना पैर हटाया। चूहा फुदक कर झाड़ियों में चला गया। एक दिन शिकारी ने शिकार पकड़ने के लिए जाल बिछाया। उस जाल में शेर फंस गया। वो ज़ोर ज़ोर से दहाड़ने लगा। जंगल में रहने वाले हाथी, भालू, हिरण, खरगोश, लोमड़ी, बंदर और अजगर समेत सभी पशु पक्षियों ने दहाड़ सुनी, पर कोई भी शेर की सहायता को नहीं आया। पृष्ठ अठहत्तर पर एक चित्र दिखाया गया है, जिसमें शेर को शिकारी के जाल में फंसा हुआ, चीखता हुआ दिखाया गया है। साथ ही इस चित्र में बाकी सभी जानवर मूक दर्शक बने दिखाए गए हैं। पृष्ठ उनासी, हाँ, चूहा ज़रूर भागा भागा वहाँ आया। वो अपने पहने दांतों से जल्दी जल्दी जाल कुतरने लगा। कुछ ही पल में सारा जाल कट गया और शेर आज़ाद हो गया। लेखक जगदीश जोशी। पृष्ठ उनासी पर एक चित्र दिखाया गया है, जिसमें चूहे ने जाल को काट दिया है और शेर प्रसन्न मुद्रा में चलता जा रहा है। चूहा उसके कंधे पर सवार है। शिक्षण संकेत।
बच्चों को कहानी पढ़कर सुनाइए और उसके बाद दिए गए चर्चा प्रश्नों के आधार पर बातचीत कीजिए। यहाँ चर्चा का उद्देश्य केवल इतना भर है कि बच्चे सोचें और बिना झिझके अपने विचारों की अभिव्यक्ति करें। किसी भी चर्चा प्रश्न का कोई एक सटीक उत्तर नहीं है।
बच्चे जो भी उत्तर दें, उन्हें धैर्यपूर्वक सुनिए और उन्हें बोलने के लिए प्रोत्साहित कीजिए। सभी बच्चों को बातचीत में भाग लेने के समान अवसर दिए जाने चाहिए। जहाँ तक संभव हो, बच्चों को अपनी भाषा में बातचीत के लिए प्रोत्साहित कीजिए।
पृष्ठ अस्सी।
बातचीत के लिए एक, क्या आप एक दूसरे की सहायता करते हैं? कैसे? दो, शेर के दांत भी तो पैने होते हैं, तो फिर उसने खुद ही जाल क्यों नहीं कुतर डाला? शब्दों का खेल। एक, याद कीजिए कि कहानी में किसने क्या किया और नीचे दिए गए वाक्यों को पूरा कीजिए। यहाँ पर एक बक्से में लिखा है शेर, चूहा और शिकारी, और बाईं ओर लिखा है रिक्त स्थान मतवाली चाल से चला जा रहा था। रिक्त स्थान ने अपना पैर हटाया। रिक्त स्थान ने शिकार पकड़ने के लिए जाल बिछाया। रिक्त स्थान भागा भागा वहाँ आया। दाईं ओर दिए गए विकल्पों से बाईं ओर के रिक्त स्थान भरिए। दो, इस कहानी से हमने जाना कि चूहा अपने मित्र शेर को बचाने के लिए जाल कुतर सकता है। बताइए कि दिए गए जानवर अपने मित्रों के लिए क्या-क्या कर सकते हैं। जैसे उदाहरण के तौर पर चूहा जाल कुतर सकता है। ठीक ऐसे ही दिए गए रिक्त स्थान में लिखिए कि बिल्ली, बंदर, मछली, चिड़िया और शेर अपने-अपने मित्रों को बचाने के लिए क्या-क्या कर सकते हैं।
शिक्षण संकेत।
इस गतिविधि का उद्देश्य है कि बच्चे स्वयं से अनुमान करें कि अलग-अलग जानवर क्या कर सकते हैं। बच्चे जो भी उत्तर दें, उन पर बातचीत कीजिए कि उन्हें ऐसा किस कारण से लगता है।
पृष्ठ इक्यासी।
तीन, आपके सबसे अच्छे मित्र का नाम क्या है? आप उसके साथ क्या-क्या करते हैं?
चार, मित्र शब्द में त्र आया है। यहाँ कुछ शब्द दिए गए हैं जिनमें त्र आया है। उन शब्दों को छांटकर नीचे लिखिए। दिए गए शब्द हैं पत्र, दोस्त, पात्र, कमल, त्रिकोण, त्रिशूल, मक्खी, अचार और वस्त्र। साथ ही इन सब के चित्र भी यहाँ बने हुए हैं। आपको जिन शब्दों के अंदर त्र अक्षर आया है, उन्हें चुनकर नीचे दिए रिक्त स्थानों में भरना है। नीचे दिए रिक्त स्थानों में उनका नाम लिखना है।
शिक्षण संकेत।
बच्चों को अभी औपचारिक रूप से त्र नहीं सिखाया गया है। अगर वे कोई शब्द नहीं सोच पा रहे हैं तो उनकी सहायता कीजिए। सीधे शब्द बताने की जगह उन्हें संकेत देना बेहतर रहेगा।
पृष्ठ बयासी।
पहेली, बिना पंख ही उड़ जाती, बाँध गले में डोर, खींचो तो ऊपर चढ़ जाती, रहे हाथ में छोर, बोलो कौन? एक थाल मोती से भरा, सिर के ऊपर औंधा धरा, जैसे जैसे थाल फिरे, मोती उससे एक न गिरे, बोलो कौन? चार पांव पर चल ना पाऊँ, बिना हिलाए हिल ना पाऊँ, फिर भी सबको दूँ आराम, झटपट बोलो मेरा नाम, बोलो कौन? साभार जयप्रकाश भारती, NCERT. खेल खेल में ठंडी जगहों पर याक ही हमारा सच्चा मित्र है। आज वह अपने घर का रास्ता भूल गया है। उसे उसके घर पहुँचने में सहायता कीजिए। यहाँ पर बाईं ओर नीचे की तरफ़ एक याक बना हुआ है, मगर उसका घर दाईं ओर ऊपर जाकर बना हुआ है। उसे उसके घर पहुँचाने का रास्ता बताइए।
पृष्ठ तिरासी।
मिलकर पढ़िए। राजू और मीना दोनों मित्र हैं और साथ में बस में विद्यालय जाते हैं। एक दिन बस से विद्यालय जाते समय एक बड़ा लड़का उन दोनों को चिढ़ाने लगा। वे दोनों डर गए और रोने लगे। उन्हें असुरक्षित लगा।
असुरक्षित। जब हमारे आसपास कोई खतरा हो या जब कोई हमें नुकसान या चोट पहुँचाने का प्रयत्न करे, तब हम अपने को असुरक्षित महसूस करते हैं। सुरक्षित। जब हमारे आसपास कोई खतरा न हो या जब कोई हमें नुकसान या चोट न पहुंचाए, तब हम अपने को सुरक्षित महसूस करते हैं। इस पृष्ठ पर दाईं ओर ऊपर राजू और मीना के चित्र दिए हुए हैं, जो बहुत खुश नज़र आ रहे हैं। इसके बाद के बाईं ओर के चित्र में रोती हुई बालिका नज़र आ रही है, जो कि असुरक्षित भी महसूस कर रही है। जब हमारे आसपास कोई भी असुरक्षित तत्व होता है, तब हमें रोना आता है। ठीक उसी के चित्र के नीचे एक प्रसन्न बालिका का चित्र बना है। जब हमारे पास कोई खतरा नहीं होता या हमें किसी प्रकार का नुकसान या चोट नहीं लगती, तब हम बेहद प्रसन्न होते हैं, जैसा कि इस चित्र में नज़र आ रहा है। यहाँ पर कुछ उदाहरण दिए गए हैं। आपको राजू और मीना को यह बताने में सहायता करनी है कि कौन सा उदाहरण सुरक्षित है और कौन सा असुरक्षित। सुरक्षित के लिए सही का चिन्ह लगाइए और असुरक्षित के लिए गलत का चिन्ह यानी कांटा का चिन्ह लगाइए। एक, आपके पिताजी आपके साथ खेल रहे हैं। आपको ऐसे करने में सुरक्षित लगता है या असुरक्षित? चिन्ह द्वारा अंकित कीजिए। दो, आपका मित्र आपको मारता है तो आपको कैसा लगता है? सही या गलत का चिन्ह लगाकर बताइए। तीन, बाज़ार जाते समय आपकी माँ के हाथ से आपका हाथ छूट जाता है तो आप सुरक्षित महसूस करते हैं या असुरक्षित? चिन्ह लगाकर बताइए।
पृष्ठ चौरासी, चित्र और बातचीत, शीर्षक खेलकूद। इस पृष्ठ पर एक चित्र बनाया गया है, जिसमें कुछ बालक और बालिकाएँ पेड़ पर और पेड़ के नीचे खेलते हुए नज़र आ रहे हैं।
नीचे कुछ बालक बालिकाएँ गुल्ली डंडा खेल रहे हैं। साथ ही कुछ बालक कंचे खेल रहे हैं, जबकि पेड़ के ऊपर चढ़े बालक व बालिकाएँ इनको खेलते हुए देख रहे हैं। सभी बच्चे बहुत प्रसन्न हैं। पृष्ठ पिचासी। इस पृष्ठ पर एक चित्र बनाया गया है। इस चित्र में कुछ बालक व बालिकाएँ क्रीड़ा करते हुए नज़र आ रहे हैं। सामने एक घर बना है और उसके पीछे सूरज उगा हुआ है। एक बालिका पतंग उड़ाते हुए नज़र आ रही है, जबकि एक बालक और बालिका बैडमिंटन खेल रहे हैं। पास ही एक छोटा सा पानी का सोता नज़र आ रहा है, जिसमें एक बालक और एक बालिका कागज़ की नाव चलाते हुए नज़र आ रहे हैं। वे दोनों बहुत खुश हैं। इसके साथ ही एक बालक और बालिका लुका छिपी का खेल खेल रहे हैं। बालक की आँखों पर पट्टी बंधी है और वो जिस बालिका को ढूंढना चाहता है, वो उसके पीछे बने हुए पेड़ के तने के पीछे छुपी उसे मुस्कुराते हुए देख रही है। एक तितली भी इस चित्र के सबसे नीचे दाएँ कोने में नज़र आ रही है। इसी प्रकार एक और घर इस चित्र में सबसे ऊपर बिल्कुल बीच में दूर नज़र आ रहा है। पृष्ठ छियासी।
बातचीत के लिए एक, चित्र में कितने बच्चे दिख रहे हैं? दो, इस चित्र में बच्चे कौन-कौन से खेल खेलते हुए दिखाई दे रहे हैं? तीन, इन खेलों के अलावा और कौन से खेल आपने खेले हैं? उनके नाम और खेलने का तरीका बताइए। शब्दों का खेल। चित्र में बहुत से खेल दिखाई दे रहे हैं। कुछ खेलों को अकेले खेला जाता है, कुछ को दो लोगों के जोड़े में और कुछ को खेलने के लिए बड़े समूह की आवश्यकता होती है। पहला, चित्र को देखकर बताइए कि कौन-कौन से खेल खेलने के लिए कितने लोगों की आवश्यकता होती है। यहाँ पर दो सूचियाँ बनी हुई हैं जिनके शीर्षक हैं खेल और खेलने वालों की संख्या। आपको बताना है अकेले खेले जाने वाले खेल, और खेलने वालों की संख्या, जो कि निश्चित रूप से एक ही होगी। उसके बाद दो के जोड़े में खेले जाने वाले खेल और खेलने वालों की संख्या तथा समूह में खेले जाने वाले खेलों के नाम और खेलने वालों की संख्या इन दिए गए रिक्त स्थानों में भरिए। दूसरा, आप मित्रों के साथ कौन सा खेल खेलना पसंद करते हैं? उस खेल को कैसे खेलते हैं? दिए गए रिक्त स्थान में लिखिए।
सारंगी, वाचन स्वर बाबला कोचर और ममता मलकानी, तकनीकी निर्देशन बटी लैंगलिंगडो, ध्वन्यांकन मयंक कुमार, निर्माण सहायक तनु गुप्ता, निर्देशन एवं निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.